हलो फ्रेंट्स अगुर्ण बाट वाई चानल दिसी सुभासरी तो चली दिखते हैं कल मार्केट का मोमिन्टम कर सकता है कॉंसे स्टॉक साब ट्रेड कर सकता है इसके पिछे का लॉजिक आ है आज बैंक निप्टी निप्टी बहुत इंट्रेस्टिंग था कल हम लोग ने डिस टिक कि बात एक कंटिनूसली सार अफमूब आया तब तक हम लोग उग काम हो चुका था जो आप लोगोंने कॉल भी सेल किया था उसका वी का प्रोक्रीट हो चुका था we headshots अभी हम लोग देखते है déb刀 कल मार्केट कैसे हो एकल एक्सपार ही ए़ पहला point एक daily chart देखेंगे जिस तरीके से हम लोग scenario ढूंड रहते हैं एक retracement होना जरूरी है फिर उसके बाद अगर कहीं पर green candle बनाता है 23,200 के आसपास ये level था निप्टी 11,800 के आसपास अगर कोई green candle बनाता है इट से buying sign अगर हम लोग daily chart में bank nifty देखेंगे no doubt इट से buying sign 23,200 हो या फिर निप्टी 11,800 के आसपास अगर green candle कुछ बनाएगा हम लोग buying के लिए देख सकते थे perfect level पे green candle बनाया है लेकिन कल expired है it's most important क्योंकि expired पर क्या होता है बारबर में आपको होता तो continue momentum थोड़ा कम होता है लेकिन अगर market continue ऊपर जा रहा है calls के premium अगर बढ़ रहे हैं तो फिर option seller आते हैं फिर in between candle कहें पर बन सकता है तो कल आपका plan क्या होना चाहिए मैं इन detail से आपको बताऊंगा market volatile था आज भी मैंने आपको call जब टेलीग्राम में दिया था तभी से मैं आपको बता रहा हूँ SL आप रखिये market के अंदर लेकिन market volatile हो सकता है तो इतना ही quantity लीजे जितना आप loss ले सकते हो लेकिन हमको easily 1-2 का profit मिल गया पहले ही swing में 1-1 मिल गया फिर थोड़े देर के बाद 1-2 भी मिल गया अभी अगर हम लोग देखेंगे current scenario में मैं आपको suggest करूंगा 24,000-12,000 ये fighting level होने 24,000 के उपर bank nifty चाहेगा close करने के लिए और 12,000 के उपर nifty चाहेगा आज की momentum हो रहा था हो 12,000 के उपर close करने के लिए दे रहा था लेकिन उसके उपर close नहीं दे पाया तो ये दो level deciding होने वाले तो एक मैं आपको कल point बता सकता हूं 24,000 का call put आप hedge कर सकते हो जो आप straddle बना स यहाँ पर एक अच्छा सिनारियो है और 12,000 nifty का अगर range का बात करेंगे तो थोड़ा advance point में जो आपको बताना पड़ेगा चलिए हम लोग 15 minutes में चले जाते हैं जनरली हम लोग क्या करते है एक्सपारी डेप पर support रेश्टान ढूनते हैं कहां पर है तो फिर हम लोग range define करते हैं लेकिन अभी current सिनारियो पर there is no support अगर support देखेंगे somewhere around ये level पर है इतना नीचे आपको कुछ premium मिलेगा भी ने जनरली क्या होता है यहाँ पर क्या हुआ है अच्छा uptrend हुआ है generally अगर uptrend हुआ है तो आपको mind में ये रखना पड़ेगा ये uptrend का 10 to 20% generally एक support की तरह काम करता है आप जाके daily charts में भी देखो के nifty bank nifty momentum हुआ continue पूरा उसका support जो रहेगा वो 10 to 20% generally रहता है तो हम लोग expect कर सकते है 23,700 से लेकर 24,100 level तक market रह सकता है ये 2400 के अंदर level रहेगा या फिर 24,000 का आप straddle भी बना सकते हो ये दो option आपके पास है तब जब market flat खुले या फिर gap up खुले ये दो case में आप ये सारे चीज़े plan कर सकते हो 24,23,700 से लेकर 24,100 तक का range हो सकता है श्टिल अगर कुछ कल morning में gap up या gap down खुलता है कुछ points बताना कुछ trade अगर अच्छे दिखेंगे, risk to reward अच्छा होगा तो ही मैं telegram में दूगा और उसका link discussion box में है देखिए आज मैंने आपको क्यों दिया था चलिए मैं आपको 1 minute charts में बताता हूँ कौन से सिनारियो में मैं आपको sell करने के लिए था तो अभी हम लोग 1 minute charts में bank nifty का आ च first swing जो first retracement होता है वहाँ पर कभी buying नहीं होता वो generally selling के लिए आ जाता है कल हम लोगोंने similar चीज़े किया था लेकिन वो थोड़ा देर जाने के बाद sell it किया था same एक बड़ा momentum नीचे की तरफ हुआ first momentum में बाइन जनरल ही नहीं होता फिर यह आ गया नीचे की तरफ फिर यह price section बनाके नीचे है summer round DA level पर मैंने आपको दिया था sort करने के लिए stop loss आपका 308 का था और 265 या 270 30 रुपीज का stop loss था यह पहले ही candle में आपको 1-1 मिल गया I guess अभी आपको समझ में आ रहा होगा यह देने के लिए एसी लिए reason था कल market sideway जाने के बाद एक upside momentum हुआ उससे पहले ही हम लोग निकाल दिया थे आज लेकिन market बहुत अच्छे तरीके से चला अगर हम लोग आगे जाके देखेंगे तो यह बहुत अच्छे तरीके से नीचे की तरफ breakdown हुआ था यह point पे नीचे आया था जहां पे हम लोग का 23,200 का लेवल जो target था बैंक निप्टी का ओभी अचीब हो गया था call जो भी हम लोग ने sort किया था उसका भी target अचीब हो गया था I guess यह सारे point आपको समझ में आ रहे हूँ कल अगर बैंक निप्टी gap down खुल जाता है 23,800 के नीचे तो 23,900,24 यह immediate resistance बन जाएंगे यह ज़्यादा prefer हो no doubt buying का pressure है gap up खुल सकता है लेकिन gap up अगर 24,200 के ऊपर ऐसे level पे खुलता है तो immediately फिर यह 24 level तक आ जाएगा 24,000 यह सारे point जाया में रहो कल opening कहाँ पर होता है यह important है flat खुला तो easy हो जाएगा gap up gap down खुला तो कुछ points में आपको बताऊंगा still आप price action देखके trade कर सकते हो अगर बहुत बड़ा gap up gap down खुल रहा है 12,050 यह level हो सकता है 12,050 यह 11,950 यह level के अंदर 100 points के अंदर कहीं पे close हो सकता है लेकिन still important कहाँ पे होगा market कल कहाँ पे open होता है अगर हम लोग 15 minute charts में देखेंगे तो आपको पता चलेगा यह continue momentum हुआ है तो 11,950 एक support की तरह काम कर सकता है क्योंकि यह momentum का 10-20% 11,050 यह 11,900 support की तरह काम कर सकता है अगर market बहुत बड़ा gap खुल जाता है एवब 12,000 खुल जाता है तो 12,000 एक fighting level रहेगा तो जैसे वहाँ पे हम लोगने 24,000 का straddle बनाने का कुशिस किया था 12,000 का एक straddle आप बना सकते हूँ stop loss क्या रहेगा जनरली अगर आप straddle बना रहे हो दोनों का premium का हाप आपका stop loss रहेगा जितने लोग थोड़ा अड़वान जानते है straddle क्या होता है at the money पे call put दोनों sort कर लेना अगर let's say 24,000 का आपने call put दोनों sort कर रहे है दोनों का premium आपको calculate करना पड़ेगा दोनों का premium मिला कर let's say आपको 400 points अगर मिल रहा है या फिर 350 आपको मिल रहा है इसको divided by 2 कर देना अगर इससे loss हो रहा है अगर 400 points आपका profit मिल सकता है इसको divided by 2 अगर करेंगे तो 200 point अगर 200 point का आपको अगर losses होता है तो आप उस दिन close कर दो दिन Thursday के दिन आप बंद कर सकते हो कि आपका maximum point 400 point आप कमा सकते हो अगर market perfectly 12,000 या फिर 24,000 में close होता है तो आपको 400 point maximum मिल सकता है इसी के लिए आप maximum stop loss आप करेगा 200 point अगर 200 point आपका जितना quantity size है 200 into quantity size अगर ओच चला गया तो आपका दिन बंद हो जाना चाहिए यह जनरली स्टाइडल में में प्रिफर करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा बहुत बड़ा gap down अगर खुलता है wait for a price action then only trade कुछ अगर अच्छा trade मिलता है तो मैं आपको बताऊंगा लेकिन stop loss के साथ ऐसे नहीं कि आपने पूरा quantity डाल दिया profit हो गया तो आप बहुत खुस होगे अगर loss हो गया तो फिर कल सुबे trade करने के लिए capital ना हो यह सारे चीज़े ध्यान में रखना चलिए अभी हम लोग stock देख लेते हैं पहला stock है infratel, infratel अगर देखेंगे कल जैसे tata chemical momentum किया था market move किया, first time यह breakout दे नहीं पाया, यह अभी cross करने का कोशिस कर रहा है 190 के उपर फिट से एक breakout हो सकता है, उपर की तरब एक अच्छा momentum हो सकता है 4-5 रूपीज easily मिल सकता है, लेकिन यह पहले cross होने दीजे 190 अगर cross करता है, एक momentum हो सकता है, स्टिल कौन से level पर exactly trade करना है कल मैं आपको टेलिजाम चलने में बता दूँगा और उसका लिए टेक्षिसम बॉक्स में है LT को कल ध्यान में रखे, LT एक बहुत ही अच्छा place में है, यह first time गया था यहां पर momentum करने का कोसिस किया था, breakout देने का, लेकिन यह कर नहीं पाया momentum तो हुआ, लेकिन फिर आके नीचे close हो गया, यह again try कर रहा है इसका मतलब buyer इसमें continue hold कर रहे है, और 900 का level यह hold कर रहा है कल अगर यह momentum करता है, तो एक बड़ा momentum कर सकता है L&T एक बहुत ही अच्छे place में है, यह एक breakout दे सकता है, इसको कल हम लोग trade कर सकता है next talk है, serum transport अगर serum transport देखेंगे, similar kind of pattern है LTE, infratel, तीनो similar kind of pattern है, market उपर गया, first time यह break नहीं कर पाया यहां पर second time गया, break नहीं कर पाया, यह third time कोसिस कर रहा है resistance अगर बार-बार hit हो रहा है, that means यह break हो सकता है और second thing, seller बहुत deep, नीचे लेके market को नहीं ला रहा है इसका मतलब यहां पर buying pressure है, अगर यह break करता है, तो यहां पर भी एक momentum हो सकता है इसको भी हम लोग trade कर सकते है last stock है, Tech Mahindra अगर देखें, यहां पर एक range बनाया हुआ है एक momentum जरूर हुआ था, फिर उसके बाद यह second time try किया cross करने का लेकिन अभी यह फिर नीचे आ रहा है, 8.40 अगर यह cross करता है last swing यहां पर अगर देखेंगे, 8.30 के आसपास है, जो last previous swing इसने break किया था तो market इसी level के आसपास आ सकता है, 8.30 से लेकर 8.25 level तक भी intraday में आ सकता है इसको भी कल हम लोग trade कर सकते हैं, एक अच्छे level पर है लेकिन पहले 8.46 या 8.47 को break करने दीजिए, फिर एक breakdown नीचे की तरफ हो सकता है अभी के लिए इतना ही, thank you